बहुत तेज लड़कियां दिल्ली की, ऐसा नहीं है भाई, शादी करोगे ना तो सोच समझ के करना। छोरी तू छानवे की है, हरियाणे की लागे, छोरी तू छानवे की है, हरियाणे की लागे। जय श्री राम। दोस्तों, आप में से कई लोग जानते होंगे कि अभी अभी मैं फाइव स्टार होटल से रुक के आया हूं, अभी घर आ गया। मैं दिल्ली गया था फाइव स्टार होटल में, एक दिन का रेंट वहां का बीस हज़ार था प्लस जीएसटी। मेरी औकात तीन सौ रुपये के रूम में रुकने की है और मैं बीस हज़ार के रूम में रुका, एक दिन, दो दिन, तीन दिन तकरीबन रुका और बहुत मज़े करके आया हूं। तो आज के इस वीडियो में आपको थोड़ा मोटिवेट करूंगा, पूरा एक्सपीरियंस सब कुछ इस वीडियो में शेयर करूंगा, क्या हम लड़के सोचते हैं, सारी बातें। कुछ भी स्क्रिप्ट नहीं है, कुछ भी सोचा नहीं हूं कि इस वीडियो में मेरे को क्या बात करना है। जो कुछ भी मैं सोचूंगा, जो चीज़ आम लड़के सोचते हैं, वही इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ। आप मोटिवेट होके जाओगे, मेरे को इतना पता है। इस वीडियो पर आप जितना भी टाइम देने वाला हो, जितनी भी लंबी ये वीडियो बनने वाली है, मुझको नहीं पता, लेकिन पैसा वसूल, टाइम वसूल ये वीडियो रहेगी। दोस्तों देखो, मैं बताता हूँ आपको मैं कहाँ कहाँ घूमा हूँ। पुणे में जा चुका हूँ, कलकत्ता जा चुका हूँ, दिल्ली अभी अभी होके आया हूँ। इससे पहले भी हालांकि दिल्ली गया था, लेकिन उतना ज़्यादा पहले मैं करीब नहीं गया था, लेकिन अभी थोड़ा सा मतलब उतना उस समय ज्ञान नहीं था मेरा जब गया था, लेकिन आज के समय में ज्ञान था। इंदौर भी गया हूँ, भोपाल भी गया हूँ, और बस मतलब इतनी मेन मेन सिटी, हाँ इतनी ही मेन मेन सिटीज़ में गया हूँ। लेकिन जो इस बार मैं दिल्ली गया ना, उसके बाद तो मेरे होश ही उड़ गए यार। एक मेरा फ्रेंड था, वो उसको पढ़ाई लिखाई में मन नहीं लगता था, तो वो उसको पढ़ाई में मन नहीं, अब मैं क्या किया, उसको एक बार लाइब्रेरी में लेके चला गया। अब वो लाइब्रेरी में जैसे ही एंट्री किया, पाँच मिनट तक तो वो ठीक था। उसके बाद बोला रोहित मेरा दम घुट रहा है। मैंने बोला क्या हो गया भाई? बोला यार तेरे को तो पता है, देख मेरे को पढ़ाई लिखाई में मन नहीं लगता, अब ऐसे पूरी बुक्स के बीच में मेरे को सांस लेते नहीं बन रही बे, ऐसे ही बोला उसने। और बोल के बोलता है रोहित भाई तेरे को जितना पढ़ना है देर तक पढ़, मैं भाई बाहर खड़े रहूंगा, जब बोलेगा तू मैं घर चल चलूंगा, बस मैं अंदर नहीं रुक सकता हूं। तो वो लाइब्रेरी के बाहर गया, खड़ा रहा। उसके बाद मैं भी आधे घंटे टाइम लिया, उसके बाद मैं भी चला गया। तो उसको मतलब बेकार लगा, बोला नहीं यार अच्छा फील नहीं कर रहा हूँ, दम घुट रहा है। उसके बाद एक बार मैं उसको ले गया था इंग्लिश कोचिंग की, कहीं मुझको ज्वाइन करनी थी, तो मैं वहाँ ले गया था, झूठ बोल के ले गया था उसको। बोला अबे तू आज फिर ले आया यार मेरे को झूठ बोल के। बोला भाई तू मेरे को शमशान घाट ले चल, जहां ले चलना है ले चल, रात को बारह बजे, दो बजे, तीन बजे, जहां भी ले चलेगा मैं चलूंगा, लेकिन पढ़ाई वाली जगह मत ले चलना यार, क्योंकि मेरा यहाँ पे दम घुटता है। तो उसकी वो बात मुझको दिल्ली में याद आई थी। मैं रिवील अभी करना नहीं चाहता हूँ कि किसके साथ गया था, मेरे भाई से बढ़ के ही हैं वो जो जिनके साथ भी मैं गया था, कभी आपको फ्यूचर में बताऊंगा। तो उनके मतलब जब मैं रूम में रुका ना, तो उनके साथ मेरे को ऐसा लग रहा था कि यार मेरा भी दम घुट रहा था, मैं कुछ बोल, वहाँ पे पूरी टोटली इंग्लिश में बात हो रही, टोटल इंग्लिश, मतलब मैं चुपचाप बैठा, क्या चाहिए sir, do you want anything. अब मैं कुछ बोल ही नहीं पा रहा वहाँ, वो सामने से वही बंदा बता रहा था जो मेरे साथ थे, वो बता रहे थे कि हाँ one omelette for him and फलाना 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 फॉर मी, ऐसे वो वो आए वेटर मुझसे पूछें, जब आप वो सर जी देते थे। ऐसे ही एक बार लिफ्ट में हम फंस गए <laughs> लिफ्ट, अब क्या हुआ, पांचवें, भाई बड़ी बड़ी बिल्डिंग DELHI में, पांचवें फ्लोर पे हम लोग को रूम मिला था। अब हम लोग रूम में जा रहे, जब नीचे आना था तो उसने ग्राउंड फ्लोर दबाया, ग्राउंड फ्लोर दबाया बीच में ही, फिर वहाँ पे कोई वहाँ का वर्कर था, उसने रोक दिया लिफ्ट, रोका तुरंत तीसरे नंबर पे शायद खुल गई, वो ऐसे पीछे हाथ करके सॉरी सर। तो मैंने मेरे साथ जो थे उनको बोला फिर से जी टीपना पड़ेगा क्या, जी मतलब ग्राउंड, फिर से ग्राउंड टीपना। तो वो सामने से बोला नौकर, मतलब नौकर नहीं वो एम्प्लॉय, नहीं सर चली जाएगी। मतलब पहले इंग्लिश में बात कर रहा था लेकिन मैंने उससे पूछा नहीं, लेकिन फिर भी उसने जवाब दिया नहीं सर चली जाएगी, मेरे लिए उसने हिंदी बोला। तो वहाँ पे वो जो मेरे साथ थे वो हंसने लगे, बोले <laughs> क्या यार तुम ऐसा बोल रहे हो। मतलब आप देखो, मैं वहाँ पे सबको हिंदी आती है लेकिन कोई नहीं बोलता है। मैं उससे पूछा, मेरे साथ जो थे, क्या यार यहाँ पे अगर मेरे को हिंदी आएगी तो मैं रह ही नहीं सकता क्या? तो वो बोले कि यहाँ पे ऐसे लोग आते ही नहीं हैं जो हिंदी बोलते हैं। और वहाँ पे कुछ एक दो फॉरेनर्स भी थे, और मैं देख रहा अस्सी अस्सी साल की बूढ़ी लेडीज़ यार इंग्लिश बोल रही, दो मतलब पाँच छः साल, छः साल, बहुत छोटे छोटे बच्चे यार, इंग्लिश में उनके फादर बात कर रहे हैं, इंग्लिश में बच्चे बात कर रहे हैं। मेरे को वहाँ इतना एम्बेरसमेंट लग रहा था, मेरे को इंग्लिश नहीं आती है तो हालाँकि कोई अगर बोलेगा तो समझ तो जाऊँगा, लेकिन वहाँ पे मेरे को इतना ज़्यादा बेकार लग रहा था कि मैं क्या बताऊँ यार, मैं कुछ बोल, एक शब्द नहीं निकाला मैंने तीन दिन चार दिन जितने भी दिन हम लोग रहे हैं होटल में, वो लोग से सामने से, इनसे ही मैं बोलता था, जो भी बोलना रहता था ये बोलते थे और वो वहाँ पे डिलीवर करते थे बातें, ऐसे था। और सबसे मेन बात की देखो यार, दिल्ली ना बहुत ज़्यादा एडवांस है, बहुत ज़्यादा। वहाँ की लड़कियाँ कमाल है यार, ऐसे छोटे छोटे कप, इतना भी छोटा नहीं, ये मत समझना कि बिकनी <laughs> मतलब हाफ हाफ टी शर्ट पहन के घूम रही हैं, और चड्डे, हम लोग जो चड्डा पहनते हैं कैफरी टाइप का, हम लोग का तो फिर भी बड़ा रहता है, लड़कियां फ्रॉक पहन के बिल्कुल ओपनली, हर चीज़ ओपन है यार, मतलब देख के मेरी आंखें खोली की खोली, फटी की फटी रह गई। अच्छा, जैसे मैं जैसे अपने शहर में रहता हूँ, हम मैं पूरा अभी फुल स्लीव्स पहनना ही पसंद करता हूँ, पसंद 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 करता हूँ, या हाफ हाफ में पहनता ही नहीं हूँ टी शर्ट, कभी कभी घर में जो वीडियो शूट करता हूँ उसमें पहनता हूँ, बाकी बाहर जाता हूँ तो फुल शर्ट या फुल स्लीव्स वाली टी शर्ट पहनता हूँ। क्यों? कितनी धूप है यार, काला हो जाऊँ <laughs> ऐसा ही काले हैं और काला हो जाऊँगा, और वैसे भी धूप लगती है यार। तो वहाँ पे दिल्ली में तो और ज़्यादा गर्मी है, लेकिन वहाँ खैर एसी में रहते हैं लोग, तो वहाँ पे चिंता नहीं है लोगों को कि काले हो जाएंगे।
इतने गोरे गोरे लोग वहाँ पे, तो मेरे को कोई काला दिखा ही नहीं यार। हर कोई बंदा बंदी गोरे ही गोरे हैं वहाँ पे लोग यार। लेकिन बहुत ज़्यादा एडवांस है, बहुत ज़्यादा एडवांस है। दिल्ली में देखा नहीं था, पुणे में भी मैं गया हूँ, पुणे भी एडवांस है, लेकिन पुणे बहुत पीछे है यार। कोलकाता भी हद से ज़्यादा पीछे है दिल्ली से। और ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ कि यार देखो, अगर आपको ऐसी लाइफ जीना है तो आप बहुत सही ट्रैक पे हो यूट्यूब पे यार, काम करो, यहाँ पे पैसे कमाओ, आप भी वैसी लाइफ जी सकते हो। इस वीडियो को मैं इसलिए भी शूट किया, मेरी औकात 300, 400, 500 के रूम में रहने वाली 20,000 के रूम में रुका, कितना अच्छा लगा यार। वहाँ पे ऐसे ऐसे नल हैं, खोलते नहीं बन रहा पानी, जिससे मैं मुंह धो रहा हूँ, नहाने वाला तो छोड़ दीजिए, जिस नल से मैं मुंह धो रहा हूँ, फेस वॉश कर रहा हूँ, उसमें भी गर्म पानी प्लस ठंडा पानी दोनों आ रहा है। ओपन कैसे करेंगे नल नहाने वाला, वो समझ में नहीं आ रहा है कि चालू कैसे करेंगे। ऐसी स्थिति थी वहाँ पे और बहुत ज़्यादा मज़ा आ गया वहाँ पे जाने के बाद। तो इस वीडियो के ज़रिए मैं आपको मोटिवेट कर रहा हूँ कि प्लीज़ यार आप यूट्यूब पे हो ना, काम करो, बहुत दबा के काम करो यार, आपकी भी लाइफ चेंज होगी, आपको भी ये सारी चीज़ें मिलेंगी। एक जॉब में ये चीज़ करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। ये चीज़ आप एक जॉब को लेके कब करोगे, हो सकता है 50 साल, 60 साल बाद, या फिर जब आप 40 के हो जाओगे उसके बाद आपके पास थोड़ा पैसा आएगा, तब आप ये सब कर पाओगे। लेकिन यूट्यूब पे जब आप 20 साल 25 साल के अंदर अंदर ही रहोगे ना, तो ही आपके पास इतना सारा पैसा आ जाएगा और आप सारी चीज़ों का मज़ा ले पाओगे। सोनू शर्मा सर को मैं बहुत पहले सुनता था, ज़्यादा मैं फ़ैन था उनका। वो एक बात बोले थे वीडियो में कि देखो मर्सिडीज़ या फिर पता नहीं BMW, पता नहीं वो ऊपर से ओपन होती है कि नहीं, पता नहीं सनरूफ उसका, तो बोले थे यार मर्सिडीज़ लेने का मज़ा जो है 20 साल 25 साल की उम्र में है कि उसका सनरूफ खोल के आप चलाओ, हवा आए छाती में, बढ़िया टोपी वोपी लगा के खुश रहो, पूरी हवा लो, यहाँ वहाँ देखो, लोगों को एंजॉय करो, लोगों को देख के हंसो, लोगों को इंस्पायर करो। और अब वो मर्सिडीज लेने का मज़ा 70 साल में थोड़े ना यार कि 70 साल में आप लोगे, उसका सनरूफ खोल के अगर आप बाहर बंद कर बंद कर हवा आ रही ठंडी ठंडी, नहीं, 20 साल 25 साल उम्र होती है कि सनरूफ खोल के आप ऊपर हवा लोगे और ठंडी ठंडी हवा जब लगेगी। 70 साल 80 साल में तो आप बूढ़े हो जाओगे यार, तब तो हवा आपको ठंडी ठंडी, बंद कर बंद कर सनरूफ बंद कर। मेन मज़ा लाइफ का ना 20 25 30 साल की उम्र में है। तो आप अभी यूट्यूब पे हो, यूट्यूब आपको बहुत अच्छा स्टार बना देगा, बहुत अच्छा। देखो आज भले मुझको जो ले गए वहाँ पे घुमाए, मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ इस वीडियो के ज़रिए। हालांकि वो ये वीडियो शायद नहीं देख रहे होंगे, लेकिन फिर भी मैं आप सबको ही बोल रहा हूँ कि मैं बहुत उनका शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझको ले गए। आने वाले फ्यूचर में, मतलब आने वाले दिनों में हो सकता है मैं इससे भी अच्छे अच्छे होटल में रुकूंगा, तो आपको सारी बातें बताऊंगा वीडियो बना के। आप हालांकि इस चैनल पर वो वीडियो नहीं आएगी, दूसरे चैनल पे आएगी, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वो वीडियो देख सकते हैं। उस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, वहीं पे वीडियो आएगी, अभी आई नहीं है, एडिट करूंगा तो वहाँ पे अपलोड करूंगा। खैर ये बात तो दूसरी हुई। ये वीडियो मैं इसलिए भी बना रहा हूँ क्योंकि आज मैं यूट्यूब पे कर रहा हूँ स्ट्रगल। सच बता रहा हूँ, आज यूट्यूब पे स्ट्रगल चल रहा है। ऐसा कुछ भी मैं बोल नहीं सकता हूँ कि आने वाले दिनों में मेरे साथ क्या हो जाए। मेहनत कर रहा हूँ, हो सकता है अच्छा रिस्पॉन्स मिले, आप लोग मुझको पसंद करें, तो कल को मैं वैसे वैसे होटलों में जाके रुकूंगा, रुक सकता हूँ, बिल्कुल रुक सकता हूँ, कोई बड़ी बात नहीं है यार। जो हम सोच सकते हैं वो हम कर सकते हैं। तो मैं रुकूंगा कभी अपने पैसों से भी तो आपको ज़रूर <laughs> सारी बातें वीडियो में दिखाऊंगा, बताऊंगा। और मैं चाहता हूं, चाहता हूं कि मैं वो दिन लाऊं। और अगर आप भी चाहते हैं कि वो दिन लाएं, अगर आप भी चाहते हैं कि सुंदर सुंदर लड़कियां, सुंदर सुंदर हसीनाएं आपसे बात करें, है ना, अच्छा आप अभी छोटे हो, आगे चल के बड़े होगे, अच्छी अच्छी जब आप लाइफस्टाइल जियोगे, लोग आपसे बात करेंगे जिनको आप देख के तरसते हो कि काश वो मुझसे बात करते, लेकिन आज आपके पास पैसे नहीं हैं। पैसा ही सब कुछ है यार। देखो जीवन में ना खुशी तो मायने रखती है। इस जी, अगर ये जीवन आपको मिला है तो हमेशा खुश रहो। पैसे को कभी भी सेकंड प्रायोरिटी आप मान सकते हो, सेकंड प्रायोरिटी पे रख सकते हो, खुशी पहले ये मेन चीज़ है। लेकिन पैसा भी खुशी से कुछ कम नहीं है यार। अगर आपके पास पैसे रहेंगे ना तो जो लोग आपको देखना पसंद नहीं करते वो लोग आपके साथ बैठना, आपके साथ उठना, आपके साथ रहना पसंद करेंगे। तो पैसे में बहुत ज़्यादा शक्ति है। और ये पैसा कैसे आएगा? काम करके। ये पैसा जॉब से मिलना मुश्किल है, ये पैसा यूट्यूब से मिलना उतना ही आसान है। तो मैं आपको मोटिवेट किया इस वीडियो में। मैं जानता हूँ यार, मोटिवेट हो, काम करो मेरे साथ। मैं भी स्ट्रगल कर रहा हूँ, आप भी स्ट्रगल करो। कभी मैं रुकूंगा तो मैं वीडियो बना के दिखाऊंगा, आप रुकना तो कभी आप भी अपनी ऑडियंस को वीडियोस बना के देखना, अपनी अचीवमेंट आप लोगों को दिखाना, अपनी अचीवमेंट आप अपने माँ बाप को दिखाना। जब आप ऊंचे लेवल पे जाओगे, जब आप कुछ अच्छा अचीव करोगे, सबसे ज़्यादा अगर कोई खुश होगा तो आपकी मदर होंगी, सबसे ज़्यादा अगर कोई खुश होगा तो आपका पिता, आपका <laughs> सॉरी पिताजी होंगे आपके, समझ रहे हो। मैं जब अभी, हालांकि उतनी औकात तो नहीं थी कि मैं दिल्ली गया तो फ़्लाइट से जा सकूं, औकात है लेकिन थोड़ा सा अपने को पैसे भी देखने हैं यार, तो पैसे बचाया मैं, अठारह घंटे का सफ़र किया और उसके बाद मैं दिल्ली गया। लेकिन कभी मेरी ये भी ख्वाहिश है कि मैं फ़्लाइट से जा पाऊँ, पाँच हज़ार हालांकि मैं दे सकता था, लेकिन मैंने नहीं, उसको पैसे को सेव करना ज़रूरी समझा। देखो यहाँ पे मैंने टाइम को कीमत नहीं दिया, यहाँ पे मैंने पैसे को कीमत दिया, क्योंकि मेरे पास पैसों की अभी कम, कमी नहीं है, पैसा तो भगवान का दिया बहुत है यार, लेकिन फिर भी मैं पैसे को ज़्यादा तवज्जो दिया टाइम के एवज में। ऐसा समय मुझको लाना है कि जब मैं पैसे को कम और टाइम को ज़्यादा वैल्यू दूँ। ये चीज़ कैसे हो सकती है? ज़्यादा से ज़्यादा काम करके। तो आप बिल्कुल सही ट्रैक पे हो, यूट्यूब पे हो तो काम करो यार। अच्छी अच्छी लड़कियां अगर आप चाहते हो अपने जीवन में एक अच्छी खूबसूरत सी महिला से आप विवाह करना चाहते हैं, खूबसूरत से महिला से अगर आप बात करना चाहते हैं, दोस्ती बढ़ाना चाहते हैं और एक लक्ष्मी जी जैसी अपनी वाइफ फ्यूचर में अगर आप चाहते हैं तो करिए यार, काम करिए यार, बहुत अच्छे से काम करिए, दिल लगा के काम करिए। बहुत खूबसूरत है दिल्ली, दिल वालों का शहर है दिल्ली, वहीं से अपने लड़की, अपने लिए लड़की लाइएगा आप शादी करने के लिए, समझ रहे हो, वहीं से लाना है। मैं अभी कोशिश कर रहा हूँ <laughs> वहीं से लाने। ठीक है यार, मोटिवेटेड हो, बस ज़्यादा बकवास करूंगा नहीं, बस अच्छा लगा मेरे को दिल्ली जाके बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा और अगली बार इससे भी महंगे होटल में रुकूंगा। अगर जो मुझको ले गए थे इन फ्यूचर अगर लेके जाते हैं तो आपको वीडियो बना के दिखाऊंगा। बस मोटिवेटेड रहो, सही ट्रैक पे हो, काम करो भाई, दिन रात एक करो, खुद को रगड़ के रख दो। जॉब में आप इतना नहीं कर पाओगे जितना आप यूट्यूब से कर लोगे। मोटिवेटेड रहो बस। मेरी नीचे डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट है, आप वो उन प्लेलिस्ट की वीडियोस को ज़रूर देखें, क्योंकि बहुत सारे क्रिएटर्स छोटे से बड़ा उन सारी वीडियोस को पसंद कर रहे हैं और देख के मुझको पॉजिटिव कमेंट्स करके जा रहे हैं। आप वीडियो ज़रूर देखिएगा। मैं दावे के साथ सीना ठोक के बोल सकता हूं कि आप अगर वीडियो देखोगे ना तो कमेंट करे बिना जाओगे नहीं। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस प्लेलिस्ट पे क्लिक करके आप ज़रूर वो वीडियो देखो। और मैं ईश्वर से दुआ करता हूं कि आपको ईश्वर सद्बुद्धि दें, अच्छे से काम करो और आपको भी बहुत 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 शोहरत मिले यार, ताकि आप भी ऐसे बड़े बड़े होटल में रुको, आपके माँ बाप आपसे हमेशा खुश रहें और सबसे मेन बात कि आप अपने आप से खुश रहो कि क्या अचीवमेंट पाया हूँ मैंने जीवन में यार। ये सारी चीज़ें तभी होंगी जब आप रो दोगे, काम कर कर के रो दोगे कि यार सफलता नहीं मिल रही है, कैसे, कि कब मिलेगी सफलता, क्या करना पड़ेगा। ऐसे नहीं मिलती यार, घिसना पड़ता है, रोना पड़ता है, एकदम सब कुछ लगता है कि सब कुछ हार गया हूँ, कुछ बचा नहीं है, बिल्कुल कहीं गलत तो नहीं जा रहा हूँ, सारी चीज़ें मेरे साथ गलत हो रही हैं, सब कुछ आपको लगेगा सारे दोस्त बिछड़ गए, परिवार वाले गाली दे रहे हैं, मैं बर्बाद हो गया हूँ, कुछ नहीं बचा मेरे पास। जब ऐसा लगने लगे ना तो आप बिल्कुल सही ट्रैक पे चल रहे हो। कभी भी जब जीवन में दर्द होता है ना तो यही दर्द आपके आगे बढ़ने का सबक बनता है। तो इस दर्द को अपना सबक बनाओ, काम करो यार, काम करो। अगर यकीन नहीं है मुझ पे तो आप भी एक बार दिल्ली घूम के आओ भाई, मुंह बंद रह जाएगा, आंखें ऐसे फटी की फटी रह जाएंगी, और मुंह बंद क्या खुला भी रह सकता है, समझ रहे हो? करो काम। Thank you video देखने के लिए। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। मिलता हूं मैं आपसे अगली वीडियो में। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस को लाइक किया कीजिए यार, क्योंकि आप अगर थोड़ा बहुत मोटिवेट हुए हैं ना तो आप अगर लाइक करोगे तो जब ये वीडियो आगे जाएगी तो बाकी के बंदे भी मोटिवेट हो पाएंगे, अच्छे से काम कर पाएंगे। अच्छा हम लोग बांटेंगे तभी तो अच्छा काटेंगे यार। तो हमेशा लोगों को मोटिवेट करो, हमेशा सबको ऊपर खींचने की, ऊपर उठाने की कोशिश किया करो। कभी भी अपने जीवन में किसी को नीचे मत दिखाओ, नीचे मत दबाओ, हमेशा लोगों को ऊपर खींचो, सबकी हेल्प करो। Thank you ये वीडियो देखने के लिए। आज आप किसी की मदद करोगे, कल आपकी कोई मदद करेगा, ज़रूर करेगा। वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में। Shree Sita Ram. और भाई मैंने तो ठान लिया हूँ, दिल्ली की लड़की लाऊंगा, दिल्ली की। <laughs> बहुत तेज लड़कियां दिल्ली की, ऐसा नहीं है भाई, शादी करोगे ना तो सोच समझ के करना। छोरी तू छानवे की है, हरियाणे की लागे, छोरी तू छानवे की है, हरियाणे की लागे। काम करो यार, ये सब बातें तो मजाक की हैं, बस मेरा इस वीडियो को बनाने का मोटो था कि मैं आपको मोटिवेट करूं काम करने के लिए और मैं खुद भी मोटिवेट हो सकूं, ताकि मैं अपने पैसे से कभी इन होटल्स में जाके रुकूं। ज़रूर रुकूंगा। मेरे को अपने आप पे, अपने श्री राम जी पे पूरा विश्वास है, पूरा विश्वास है। आह, दिल से पप्पी यार, दिल से पप्पी। आज आपको एक और चुम्मी है, ये वाली, ये वाली पप्पी थी, ये वाली चुम्मी थी।